अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है how to use e books in the classroom to promote learning. आज सो ई बुक्स हैं क्या, ये हम ऑलरेडी कितना डिस्कस कर चुके हैं। आज हम देखेंगे कि पीडीएफ और इंटरैक्टिव्स में क्या फ़र्क है। सो, हमारे पास जो बुक्स मौजूद होती हैं सॉफ्ट फॉर्म में, या तो वो मोस्ट ऑफ the time वही किताबें होती हैं जो हमारी प्रिंट बुक्स होती हैं, उनको स्कैन कर लिया जाता है, पीडीएफ में कन्वर्ट करके वो बुक्स जो हैं मौजूद होती हैं। सो, उनके अंदर मोस्टली की फीचर ये होता है कि आप सिर्फ उनको स्क्रॉल कर सकते हैं, अगर उनमें कहीं ऑप्शन डिक्शनरी की हो तो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरवाइज़ वो बिल्कुल वैसी ही किताबें होती हैं जैसे प्रिंट बुक्स होती हैं। सिर्फ फ़र्क ये है कि वो आपके आईपैड पे या आईफोन पे या किसी भी डिजिटल डिवाइस के ऊपर मौजूद होंगी, ना कि आप उसे सिर्फ किताब की फॉर्म पे रखें और उसे ट्रैवलिंग के दौरान कहीं भी लेके जा सकते हैं। उसके अलावा जो इंटरेक्टिव किताबें होती हैं वो डिफरेंट होती हैं। इंटरेक्टिव किताबों के अंदर डिफरेंट किस्म की जो हैं एक्सरसाइजेज़ जो हैं वो मौजूद हो सकती हैं। अब डिपेंड करता है कि वो किस किस्म के इंटरेक्शन जो सॉफ्टवेयर हैं और ऐप्स हैं उसके अंदर मौजूद हैं। कई इंटरेक्टिव किताबें ऐसी होती हैं जो कि रीडिंग के दौरान बच्चों की जो कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स हैं वो उनको कैच भी करती हैं, इम्प्रूव भी करती हैं और उसकी स्कोरिंग भी कर सकती हैं। वो ये भी बता सकती हैं कि बच्चों की वोकेबलरी पिछली रीडिंग से इस रीडिंग में कितनी इम्प्रूव हुई और उनकी ग्रामर कैसे इम्प्रूव हो रही है। तो ऐसी जो हमारी इंटरेक्टिव बुक्स हैं बुनियादी तौर पर वो इंस्ट्रक्शन को और लिटरेसी स्किल्स को सामने रख के बनाई जाती हैं और उनके अंदर ऐसे गैजेट्स होते हैं जो ना सिर्फ बच्चों को अपॉर्चुनिटी देते हैं आ, अपनी लिटरेसी स्किल्स को डेवलप करने के लिए, यानी reading, writing, spoken, listening skills को, बल्कि वो उसे मेज़र भी कर रहे होते हैं साथ साथ। इसके अलावा हमारे पास डिफरेंट काइंड के फंक्शंस होते हैं। मिसाल के तौर पे इंटरेक्टिव्स के अंदर ये भी फंक्शंस मौजूद होते हैं कई किताबों में कि बच्चे उसमें खुद अपनी आवाज़ या अपनी वीडियो भी रिकॉर्ड करा के उसको अपलोड कर सकते हैं। अब इस किस्म की जो वाइड रेंज आपकी फ्री ऐप्स मौजूद हैं आपके इंटरनेट के ऊपर, वो बुनियादी तौर पे आपके रीडिंग सेशन को बिल्कुल ही एक अलग लेवल पे ले जाती हैं। इसके अंदर वो स्टूडेंट को देख लेते हैं कि आ, ये डेफिनेटली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड है कि स्टूडेंट की कैपेबिलिटीज़ क्या हैं, उसके इंटरेस्ट क्या हैं, और फिर उसके हिसाब से वो स्टूडेंट को इंटरेक्ट करवाती हैं टेक्स्ट के साथ। जो हमारे इंटरेस्टिंग किस्म के इंटरेक्टिव जो फीचर्स हैं और ऐप्स मौजूद हैं वो स्टूडेंट्स को और छोटे बच्चे जब उनके साथ इंटरेक्शन कर रहे होते हैं तो ना सिर्फ उनकी रीडिंग फ्लुएंसी बढ़ती है, ओरल स्किल्स बढ़ती हैं, बल्कि साथ साथ उनकी जो क्रिएटिव कैपेबिलिटीज़ हैं वो भी सामने हमें नज़र आना शुरू हो जाती हैं। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या हैं वो देख लेते हैं। Use teasers to entice before reading. इसका मतलब ये है कि जब आप रीडिंग शुरू कराने जा रहे हो बच्चों को तो इससे पहले किताब के बारे में बच्चों से डिस्कस करें।
आ, उनको बताएं कि ये किताब किस चीज़ के बारे में है, उसके टाइटल के बारे में डिस्कस करें, उसके ऑथर के बारे में डिस्कस करें, उसके पब्लिशर के बारे में डिस्कस करें, उसके जो करेक्टर आपको टाइटल पेज पे नज़र आ रहे हैं उसके बारे में डिस्कस करें, बच्चों से सवाल जवाब करें। इस तरीके से अमूमन बच्चे क्या होते हैं, ज़्यादा मोटिवेटेड हो जाते हैं और एक्साइटेड हो जाते हैं और उनका किताब पढ़ने में इंटरेस्ट जो है वो ज़्यादा डेवलप हो जाता है। जब वो किताब को शुरू करते हैं पढ़ना तो उनकी कॉम्प्रिहेंशन भी डेफिनेटली बेहतर होती है और उनकी जो हायर ऑर्डर मेंटल कैपेबिलिटीज़ हैं जिसमें वो कंपेयर करते हैं कि हम क्या सोच रहे थे और इसमें क्या लिखा है, वो दोनों काम साथ साथ चलते हैं। Use multimedia to enhance. अब मोस्ट ऑफ द टाइम जो हमारे पास ई बुक्स मौजूद होती हैं उनके अंदर ऑडियो भी होती है, वीडियोस भी होती हैं और हमारे पास थ्री डी मॉडल्स भी जो हैं वो मौजूद होते हैं जो कि प्रिंट बुक्स के अंदर मौजूद नहीं होते। तो बच्चे ना सिर्फ जो वर्ड्स होते हैं उनको वो पढ़ सकते हैं बल्कि वो उनको सुन भी सकते हैं। सुनने से होता क्या है कि most of the time in e books के अंदर जो रीडिंग के ऐप्स होते हैं वो उसी लैंग्वेज में सही एक्सेंट के साथ रीड आउट कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से बच्चे जो नेचुरल एक्सेंट है, जो नेचुरल फ्लुएंसी है किसी भी लैंग्वेज का, वो उसको सुन सकते हैं और उसे बेहतर तरीके से समझ भी सकते हैं, उसे याद भी कर सकते हैं। इसी तरीके से हमारी वीडियो, ऑडियो, थ्री डी मॉडल्स की जो ई बुक्स होती हैं उसके अंदर जो हमारे हिस्टोरिकल इवेंट हैं या साइंस से रिलेटेड इवेंट है उसको थ्री डी की फॉर्म में दिखाया जाता है, जो मोस्ट ऑफ द टाइम हमें प्रिंट बुक्स में नहीं मिलते। तो बच्चे उसे बेहतर तरीके से स्टडी करते हैं। ना सिर्फ बच्चों की इमेजिनेशन बेहतर होती है बल्कि टीचर्स की अपनी अंडरस्टैंडिंग और इमेजिनेशन भी इससे बेहतर होती है। इंटरेक्ट विद इंटरेक्टिव मटीरियल है। ई बुक के अंदर हमारी इंटरेक्टिव गेम्स भी होती हैं, क्वेश्चंस भी हो सकते हैं और डिफरेंट किस्म की डिबेट्स भी वहाँ मौजूद होती हैं। इसी तरीके से बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा इंगेज करने के लिए उसके अंदर जो डिफरेंट फीचर्स हैं वो हमें प्रिंट बुक के अंदर नज़र नहीं आते। अब बच्चा जो है उसके अंदर वो एक पैसिव रीडर नहीं है जिसे सिर्फ एक याद की हुई चीज़ रिकॉल करनी है। बच्चा बुनियादी तौर पे ई बुक के साथ एक इंटरेक्टिव, एक एक्टिव रीडर है जो कॉन्टीन्यूसली सोच रहा है और ई बुक के फीचर्स में वो कुछ ना कुछ ऐड कर सकता है, अपनी वॉइस, अपना ओपिनियन और ये तमाम चीज़ें। सो इवन के आ, ये जो तमाम चीज़ें हैं, ये जो तमाम फीचर्स हैं, वो उसका फ़ायदा ये होता है कि जो आपका पढ़ने वाला है, रीडर है, वो बोर नहीं होता और वो अपने आप को एलियनेटेड महसूस नहीं करता। उसको लगता है कि मैं भी कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ और ये एक इंटरेक्टिव अप्रोच है जो एक ई बुक और मेरे दरमियान चले जा रही है। आप इन्फिनिटिव सप्लाई ऑफ रिसोर्सेज जो हैं वाया ई बुक कर सकते हैं। uh, मिसाल के तौर पे आपके एक ही आईपैड के अंदर, कंप्यूटर के अंदर या टैब के अंदर ढेर सारी ई बुक्स जो हैं मौजूद होती हैं। सो आपको एक फुल फ्रेश लाइब्रेरी के लिए बड़ी सी शेल्फ ला के नहीं रखनी, बल्कि उस ई बुक के अंदर ही मल्टीपल किताबें मौजूद हैं जो आप बच्चों को रेकमेंड कर सकते हैं। आप एक्सेस प्रोवाइड कर सकते हैं ऑनलाइन लर्निंग का। ई बुक्स जो हैं वो तो एक आपकी टैब के अंदर डाउनलोड हो जाती हैं या उसके जो ऐप्स मौजूद हैं वो तो अपनी जगह पे हैं। इसके अलावा जो डिजिटल टेक्नोलॉजी है वो ई बुक से हट के है। ऑनलाइन बेतहाशा रिसोर्सेज मौजूद हैं जहाँ ऑनलाइन बुक्स हैं जो इंटरेक्टिव भी हैं, उनमें मज़ेदार किस्म के फ़ीचर्स भी हैं और डेफिनेटली हम बच्चों को उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, उसकी भी एक्सेस दे सकते हैं। बच्चे अपनी वेबसाइट इस तरीके से डेवलप कर लेते हैं, व्लॉग्स डेवलप कर लेते हैं और डिफरेंट किस्म के एप्लीकेशन जो हैं वो उसको इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। और एक किस्म के जब वो इन प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करते हैं तो उनका कोलैबोरेटिव डायलॉग बनता है और डेफिनेटली इसी को तो हम इंटरेक्टिव कहते हैं।